हाल ही में ग्रैमी अवॉर्ड्स 2024 का आयोजन किया गया है, तो चलिए जान लेते हैं 2024 में ग्रैमी अवार्ड से किसे और किस कैटेगरी में नवाजा गया है। फर्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2024 में ग्रैमी अवॉर्ड्स का यह कौन सा संस्करण का आयोजन किया गया है? तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, छियासठवां। इस साल 5 फरवरी 2024 को ग्रैमी अवॉर्ड्स का छियासठवां संस्करण का आयोजन किया गया है। दोस्तों कहाँ किया गया है तो आगे हम लोग जानेंगे, तो आप वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। चलिए अब जान लेते हैं कि इस साल 2024 की ग्रैमी अवॉर्ड्स का आयोजन कहाँ किया गया है, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। 2024 के ग्रैमी अवॉर्ड्स का आयोजन 5 फरवरी 2024 को हुआ था, अमेरिका के क्रिप्टोकॉम एरिना में आयोजित किया गया है। तो दोस्तों कब किया गया है आयोजन और किस स्थान पर किया गया है, दोनों ही इम्पोर्टेंट है, तो आप जरूर नोट कर ले। छियासठवें वार्षिक ग्रैमी अवॉर्ड्स ने 1 अक्टूबर 2022 से 15 सितंबर 2023 तक सर्वश्रेष्ठ रिकॉर्डिंग रचनाओं और कलाकारों को सम्मानित किया। वहीं 2024 में ग्रैमी अवॉर्ड्स का होस्ट यानी कि मेजबान कौन है? तो दोस्तों चौथी बार ट्रेवर नोआ द्वारा इसकी मेजबानी की गई है। तो दोस्तों होस्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो इसे भी आप जरूर नोट कर ले। दोस्तों इसकी नॉमिनेशन अनाउंसमेंट की बात की जाए तो 10 नवंबर 2023 को सबसे ज़्यादा नॉमिनेशन इस अवार्ड में मिले हैं एस जेड ए को, टोटल 9 नॉमिनेशंस मिले हैं। वहीं बात की जाए सबसे ज़्यादा बार इस साल ग्रैमी अवार्ड्स किसने जीता है तो ब्रिजर्स ने। ब्रिजर्स की बात की जाए तो ब्रिजर्स उस रात के सबसे बड़े विजेता थे, कुल 4 ग्रैमी अवार्ड्स जीते हैं, जबकि taylor swift ने 4 बार एल्बम ऑफ द ईयर जीतने वाली पहले एकल कलाकार के रूप में इतिहास रच दिया है। चलिए जान लेते हैं taylor swift ने कौन-कौन सा अवार्ड जीता है। तो दोस्तों 2024 में ग्रैमी अवार्ड्स के एल्बम ऑफ द ईयर से taylor swift को सम्मानित किया गया है इनके मिड नाइट्स के लिए, तो इसे भी आप जरूर नोट कर ले। साथ ही taylor swift को उनके मिड नाइट के लिए बेस्ट पॉप वोकल एल्बम से भी सम्मानित किया गया है। ग्रैमी अवार्ड्स 2024 की और अवार्ड्स की बात की जाए तो बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम 2024 के अवार्ड से शक्ति दिस मोमेंट को सम्मानित किया गया है। भारतीय मूल के shankar mahadevan और zakir hussain के बैंड शक्ति ने दिस मोमेंट के लिए सर्वश्रेष्ठ वैश्विक संगीत एल्बम का पुरस्कार जीता है। वहीं best contemporary instrumental album award से एज वी स्पीक को सम्मानित किया गया है। इसमें दोस्तों Bela Fleck, zakir hussain, Edgar Meyer, Rakesh Chaurasia को साथ में सम्मानित किया गया है। वहीं ग्रैमी अवार्ड्स में बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक परफॉर्मेंस की बात की जाए तो पेस्तो को सम्मानित किया गया है। 2024 के Grammy record of the year award से मिली साइरस को उनकी फ्लावर के लिए सम्मानित किया गया है। 2024 के ग्रैमी से बेस्ट कंट्री एल्बम अवार्ड से लेनी विल्सन को उनके बेल बटम कंट्री के लिए सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट ग्रैमी विनर की बात की जाए तो सॉन्ग ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है दोस्तों बिली एलिस को उनके what was I made for के लिए। वहीं विक्टोरिया मोनेट को बेस्ट न्यू आर्टिस्ट के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। वहीं next Grammy winner best R and B song award से एस जेड ए को सम्मानित किया गया है। दोस्तों एस जेड ए को अधिकतम नॉमिनेशन मिले हैं इस साल ग्रैमी अवार्ड्स की। Best song written for visual media award से बिली एलिस को सम्मानित किया गया है what was I made for के लिए। वहीं song writer of the year non classical के लिए थेरॉन थॉमस को सम्मानित किया गया है 2024 के ग्रैमी अवार्ड से। Producer of the year non classical की बात की जाए तो जैक एंटोनॉफ को मिला है। वहीं बेस्ट पॉप सोलो परफॉर्मेंस की बात की जाए तो मिली साइरस को मिला है उनके फ्लावर्स के लिए। Best children music album award से we grow together pre school songs को सम्मानित किया गया है। वहीं बेस्ट रॉक सॉन्ग के लिए नॉट स्ट्रॉन्ग इनफ को सम्मानित किया गया है इस साल के ग्रैमी अवार्ड से। तो दोस्तों इस साल 2024 के ग्रैमी अवार्ड से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं आपको कवर करवाया गया है।